जी अस्सलाम वालेकुम students, my name is MUDASIR NAWAZ और आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा चैप्टर सिक्स किंगडम मोनेरा से। किंगडम मोनेरा में हम डिस्कस करेंगे बैक्टीरियल स्ट्रक्चर को। bacteria की स्ट्रक्चर में कौन-कौन सी चीज़ें शामिल हैं। bacteria में जितने भी चीज़ें हैं उनको दो हिस्सों में तकसीम कर दिया है, ठीक है। और bacteria के एक तो बना दिए एसेंशियल कंपोनेंट्स, ठीक है, हर bacteria में जो पाए जाते हैं, और नॉन एसेंशियल जिसे कहते हैं वेरिएबल। नॉन एसेंशियल किसी में होते हैं, किसी में नहीं होते, ठीक है जी। तो एसेंशियल कंपोनेंट से मुराद जो ज़रूरी हैं, जो, अ, तकरीबन कह लें कि हर bacteria में होते हैं। अब वो उसमें bacteria के अंदर राइबोसोम को एसेंशियल कंपोनेंट में रखा हुआ है बस, बाकी वही हैं जो यूकैरियोटिक सेल के हैं, जैसा कि डीएनए है, bacteria में न्यूक्लियस की जगह डीएनए होता है, साइटोप्लाज्म है, ठीक है जी, और प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ठीक है। तो these are the essential component, ये हर bacteria में होंगे। बाकी जितने भी कंपोनेंट हैं वो नॉन एसेंशियल हैं, उन्हें वेरिएबल कंपोनेंट कहा जाता है, जैसे फ्लेजेला है, जैसे फिम्ब्राई हैं, जैसे प्लाज्मिड है, जैसे कैप्सूल है, जैसे सेल वॉल है, स्पोर्स हैं, सिस्ट है, ईटीसी। ये सारी चीज़ें जो हैं वो bacteria के अंदर नॉन एसेंशियल हैं, तो ये bacteria के लिए ज़रूरी नहीं होती। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे bacteria की स्ट्रक्चर में हम पहले डिस्कस कर लेते हैं साइज़, ठीक है जी। तो साइज़ ऑफ bacteria, साइज़ के हवाले से bacteria को दो ग्रुप में क्लासीफाई किया जाता है। bacteria का साइज़ एक रेंज में पाया जाता है, वो रेंज क्या है जी, पॉइंट वन माइक्रोमीटर से लेकर जो है वो bacteria का साइज़ सिक्स हंड्रेड माइक्रोमीटर की रेंज में पाया जाता है। अब जिसका पॉइंट वन माइक्रोमीटर साइज़ है, ये सबसे स्मॉलेस्ट bacteria है, ठीक है। तो these are the smallest bacteria, जो सबसे छोटे हैं। और इसमें कौन है, माइकोप्लाज्मा एक bacteria है जो सबसे छोटा bacteria है, उसे माइकोप्लाज्मा कहा जाता है। टेक्स्ट बुक में एक, अ, समझाने के लिए वर्ड लिखा है कि जो सबसे स्मॉलेस्ट bacteria हैं that are equal to largest virus, ठीक है। तो इसको लार्जेस्ट वायरस के बराबर रखा हुआ है, जो सबसे लार्जेस्ट वायरस उसके बराबर है। अब दूसरी तरफ देखें तो दूसरी तरफ हमारे पास ये वाला bacteria है, इसका size point six hundred micrometer long और एटी माइक्रोमीटर ये वाइड हो सकता है, यानी ये थिक हो सकता है। तो इतना इसका जो डायमीटर होगा, ये सबसे लार्जेस्ट bacteria है। अब इसको येलो बॉक्स में मेंशन किया हुआ है कि सबसे लार्जेस्ट bacteria का साइंटिफिक नेम क्या है, इपोलोपिस्कियम फिशलसोनाई इसका साइंटिफिक नेम है।
इपोलोपिस्कियम फिशलसोनाई, ये जो है ये सबसे लार्जेस्ट bacteria है। अब इसको अंडरलाइन किया है लहदा लहदा, कैसे अंडरलाइन किया हुआ है कि जो अपोलो है उसको लहदा, फिशलसोनाई को लहदा, ये साइंटिफिक नेम है तो सबसे लार्जेस्ट bacteria है। अब इसके बारे में लिखा हुआ है टेक्स्ट बुक के अंदर कि इसका ये कहाँ रहता है, ये in gut of sturgeon fish, एक फ़िश है सर्जियोन फ़िश, उसकी गट में रहता है। कौन जो है वो सबसे लार्जेस्ट bacteria है इपोलोपिस्कियम फिशलसोनाई। बाकी bacteria का साइज़ जो है वो डिफरेंट रेंज में पाया जाता है। इस फ़िश का, सर्जियोन फ़िश का नेम भी लिखा हुआ है साइंटिफिक कैंथोरस नाइग्रोफस्कस। और ये bacteria कितना बड़ा है जी, इट इज़ तकरीबन द साइज़ ऑफ हाइफन, एक प्रिंटेड हाइफन के साइज़ जितना है, ठीक है। ये जो डैश मैंने लगाई है, इस डैश, इस साइज़, इस हाइफन के साइज़ जितना इसका साइज़ होता है। इसके अलावा माइकोप्लाज्मा के बारे में लिखा हुआ है कि माइकोप्लाज्मा जो bacteria है वो हंड्रेड से टू हंड्रेड, अब माइक्रो था इसको अब लिख सकते हैं नैनो में, तो हंड्रेड से टू हंड्रेड नैनोमीटर साइज़ होता है इसका, यानी ये अब माइक्रो को सिर्फ किस में कन्वर्ट कर दिया, नैनोमीटर में साइज़ में कन्वर्ट कर दिया। तो जो है वो सबसे लार्जेस्ट वायरस हैं पॉक्स वायरस। अब आपकी टेक्स्ट बुक में कुछ और bacteria का साइज़ बताया हुआ है, जैसे ई कोलाई bacteria है। ई कोलाई का साइज़ कितना है जी, ई कोलाई का साइज़ है, टेक्स्ट बुक में मेंशन किया है, ई कोलाई का साइज़ 1.1 से 1.5 माइक्रोमीटर वाइड, इतना चौड़ा है, और टू टू सिक्स माइक्रोमीटर ये क्या है जी, लॉन्ग है। इसी तरह टेक्स्ट बुक में और भी bacteria का साइज़ बताया हुआ है, जैसे बताया है कि जो स्पायरोकैटी हैं, अब ये स्पायरोकैटी क्या हैं, ये आपने शेप्स में पढ़ा होगा स्पायरोकैटी। तो जो स्पायरोकैटी हैं ये आ, किस कितना साइज़ रखते हैं, टेक्स्ट बुक में मेंशन किया है कि तकरीबन ये पहुंच जाते हैं कितना, 500 माइक्रोमीटर, 500 माइक्रोमीटर लॉन्ग इतने साइज़ तक पहुंच जाते हैं। इसके अलावा टेक्स्ट बुक में लास्ट पे मेंशन कर दिया है स्टेफलो और स्ट्रेप्टोकोकाई, शेप्स में आपने ये भी पढ़े हुए हैं, ठीक है, स्टेफिलो और स्ट्रेप्टोकोकाई, स्टेफिलो और स्ट्रेप्टोकोकाई, इनका साइज़ टेक्स्ट बुक में मेंशन किया हुआ है। स्टेफिलो और स्ट्रेप्टोकोकाई का साइज़ कितना होता है जी, जो स्टेफिलो और स्ट्रेप्टोकोकाई हैं तकरीबन ये जो होते हैं ये पॉइंट सेवन फाइव माइक्रोमीटर से one point two five micrometer इनका डायमीटर होता है, इस रेंज में ये पाए जाते हैं। अच्छा जी, अब ये था आपने जो डिस्कस किया है, इसे हम नाम देंगे साइज़ ऑफ bacteria.